बॉलिवोट टाउन में देखा जाए तो हर अभिनेतरी की जिन्दगी बहुत अलग रही है आज हम आपको हमारी इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं तबू के बारे में विटीरिन एक्ट्रस तबू ने आज भी अपने जिन्दगी में अगेले रहकर भी लोगों को किस तरह से अपनी एक्टिंग से अपना दिवाना बनाया सब जानते हैं कि तबू ना सिर्फ बॉलिवूट के परदे बलकि डिजिटल फिल्म को लेकर भी सुर्चियों में कुछ टाइम पहले रही थी शाहिद के स्टेब ब्रदर इशान कटक के साथ उनके शौर्ट फिल्म की हम बात करेंगे जिसके लिए तबू को काफी क्रिटिसाइज भी किया गया तेलगू तमिल मल्यानम बेंगॉली से लेकर मराठी फिल्मों की अलावा हिंदी सिनेमा में प्रॉमिनेंट आक्ट्रस की तौर पर पहचान बनाने वाले तबसुम फतीमा हश्मी की बात कर रहे हैं हम जिन्हें वैसे तो तबू ही कहा जाता है पचास साल की तबू आज भी अपने जिंदगी में कुवारी है क्या आपको मालूम है कि तबू की शादी को लेकर अज़ देवगन को जमेदार ठहराय जाता है कि वो आज भी कुवारी है क्योंकि तबू ने एक इंटरव्यू में जब गोलमाल्स के लास्ट सिक्वल गोलमाल फोर में तबू नजर आई तो फिर तबू से पूछा गया था सवाल इसके प्रमोशन के दौरान की उन्होंने शादी को लेकर क्या प्लानिंग की है तो फिर अजय देवगर ने वहाँ पर इंबरेस हो कर तबू की बात माने दरसल तबू और अजय काफी पुराने अच्छे दोस्त रहे हैं इसलिए तबू को ही जिनदार मानती है पूरी तरह से उनकी शादी की जो तूटने वाली हर एक डिसिजन थी तबू का कहना है कि अजय देवगर ने कभी भी उनकी शादी नहीं होने थी क्योंकि अजय उनके लिए पॉफिक्ट मिस्टर पॉफिंग ढूनने वाले थे जो आज तक काम पूरा नहीं कर पाए है अजय देवगर और तबू ने नवे की दश्रक में एक से बढ़कर एक पल में की जिसकी वजह से इनकी बॉंडिंग काफी स्ट्रॉंक बन चुकी है लेकिन ये भी सच है कि तबू का नाम बीते कुछ साल पहले सौट की सूपर स्टार नागर जुना के साथ काफी जुड़ा था इसके अलावा संजे कपूर के साथ भी तबू का नाम जुड़ा हर प्यार में तबू को सिर्फ और सिर्फ नाकामी ही मिली है जिसकी कारण तबू आज अपने जिंदगी में अकेली है नेक्श तो नाई नियुजों सा तब तक रिपो